नमस्कार, वेलकम सभी का फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आप देख रहे हैं vacancy era education और आज हम एक और अच्छी अपडेट के साथ शुरुआत करने वाले हैं, खासकर उन विद्यार्थियों के लिए जिनके पास ये क्वालिफिकेशन है। अगर आपके पास आठवीं से लेके डिप्लोमा बीएससी तक का यानी कि ग्रेजुएट तक का क्वालिफिकेशन है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, रास, राष्ट्रीय रासायनिक उर्वरक लिमिटेड की मैं बात कर रहा हूँ, जिसमें काफ़ी अच्छी अपडेट हुई है। और बता दें कि ये कल आठ बारह यानी कि आठ दिसंबर को इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। जिस नोटिफिकेशन के ज़रिए आप लोग आवेदन करेंगे उसका मैं जिक्र आपके सामने करने वाला हूँ। सबसे पहले मैं नोटिफिकेशन का बात में करूँगा, फिर हम बात करेंगे अप्लाई के बारे में। हम दोनों चीज़ें आपके सामने रखूंगा। इसके आवेदन प्रक्रिया कल से ही शुरू हो चुकी है। आवेदन कैसे करना है ये भी मैं आपको दिखाऊंगा। एप्लीकेशन फ़ीस बिल्कुल भी नहीं देनी होगी, चाहे भले ही वो किसी भी राज्य का रहने वाला विद्यार्थी हो, चाहे आप बिहार के रहने वाले हो, यूपी के रहने वाले हो, मध्य प्रदेश के, वेस्ट बंगाल, कोलकाता, साउथ क्षेत्र के किसी भी क्षेत्र के रहने वाले विद्यार्थी हो तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। एग्ज़ाम सेंटर की बात की जाए तो आपको बता दें इसकी एग्ज़ाम सेंटर दिल्ली में होने वाली है और आपके आसपास यानी कि छः सात राज्य जहां हैं जिनमें इसकी एग्ज़ाम होगी तो आप वहां पे देख सकते हैं। आगे बात करें, तीन सौ अट्ठावन पोस्टें इसमें टोटल दी हुई है। ऑल इंडियन वैकेंसी है, कोई भी हो, महिला पुरुष दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। चलिएगा दोस्तों, लेके चलते हैं नोटिफिकेशन पे, बात करेंगे ऑफिशियली नोटिफिकेशन की, फिर हम बात करेंगे आवेदन प्रक्रिया के ऊपर। जी हाँ दोस्तों, प्लीज़ वीडियो अंत तक देखिएगा। मैं आपको यहाँ पे सबसे पहले नोटिफिकेशन की बात करूँगा, फिर बात करेंगे अपन आवेदन प्रक्रिया के ऊपर। जो विद्यार्थी हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को ऑन कर सकते हैं। आने वाले हर एक छोटी या बड़ी किसी भी वैकेंसी की अपडेट सबसे पहले आप पाएंगे बेल आइकन को ऑन करके। जी हाँ दोस्तों, आगे बढ़ें। राष्ट्रीय यानी कि आर सी एफ एल के अनुसार यहाँ पे देखिए एक गवर्नमेंट ऑफ इंडियन यूनिट के अकॉर्डिंग यहाँ पे वैकेंसी निकाली है बॉम्बे से। डिपार्टमेंट बॉम्बे होगा। इसमें गवर्नमेंट जो इसकी संस्था है उसके बारे में यहाँ पे थोड़ा सा जिक्र दिया हुआ है। आगे बात करें, ये पोस्टों की संख्या देखिएगा। अटैचमेंट की पोस्ट हैं केमिकल विभाग से, मैकेनिकल विभाग से, तो बीएससी वालों की पोस्ट इसमें दी हुई है। करीबन 98 बीएससी वाले स्टूडेंटों की पोस्ट हैं। और एस एच एस सी के बारे में बात की जाए तो उनकी पोस्ट यहाँ पे दी हुई है। आगे हम बात करें तो इसमें और भी देखिएगा, क्वालिफिकेशन के अनुसार आठवीं पास की क्वालिफिकेशन दी हुई है, बीटेक वाले डिप्लोमा वाले स्टूडेंटों की क्वालिफिकेशन दी हुई है। ये देखिए, ये आठवीं पास की क्वालिफिकेशन है।
वेल्डर गैस के अकॉर्डिंग यहाँ पे पोस्ट दी हुई है, आठवीं पास और क्लास मैक्सिमम वन फॉर्म। हाँ, आपको मैं ये बता दूँ किस लेवल की पोस्ट है, थोड़ा सा ये क्लियर कर लेते हैं अपन, फिर आगे बढ़ेंगे। अगर आप ये करना चाहते हैं तभी आप इसमें आवेदन कीजिएगा। ये देखिएगा ट्रेड अप्रेंटिस की हम बात कर रहे हैं, यहाँ पे वैकेंसी अप्रेंटिस की निकली हुई है। अगर आप इस, इस संस्था में राष्ट्रीय रा, राष्ट्रीय केमिकल विभाग में यानी कि राष्ट्रीय रासायनिक विभाग में अगर आप इसमें आवेदन करते हैं तो आप इसमें अप्रेंटिस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें अप्लाई करने के लिए आपको पाँच सौ तीन सौ अट्ठावन पोस्टें अप्रेंटिस की निकली हुई है। आई होप कि ये क्लियर हो चुका हो, क्योंकि कुछ दोस्त कमेंट करके बताते हैं कि आप हमें पहले बता दिया करो ये अप्रेंटिस की। तो दोस्तों मैं पहले बता रहा हूँ, मैं थोड़ी सी भूल गया था, यानी कि मिस हो गए थे अपनी ये वाली चीज़, तो इसलिए मैं आपको फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ये अप्रेंटिस की पोस्ट है। वही विद्यार्थी देखे जो अप्रेंटिस करना चाहते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं अपन, इसको आगे क्लियर करते हैं। ये वन ईयर का अप्रेंटिस होगा और इसमें एज की बात की जाए तो दोस्तों यहाँ पे एज 21 वर्ष से या 18 वर्ष से या 25 वर्ष तक की क्वालिफ एज मांगी गई है। अगर आपके पास एक एज है तो आप इसमें लगा सकते हैं। साथ ही 50% मार्क्स भी इसमें दिए हुए हैं। अगर आपके पास आठवीं क्लास या डिप्लोमा या बीएससी वगैरह में आप पचास परसेंट मार्क्स हैं तो आप इसमें लगा पाएंगे। तो यहाँ पे मैं क्लियर करवा दूँ, जिनके पास आठवीं का क्वालिफिकेशन होगा वो विद्यार्थी इसमें आवेदन करेगा, जिसके पास डिप्लोमा का क्वालिफिकेशन होगा वो विद्यार्थी इसमें आवेदन करेगा, जिसके पास बीएससी का क्वालिफिकेशन होगा वो विद्यार्थी इसमें आवेदन करेगा, और एसएससी का यानी कि जो दसवीं बारहवीं का क्वालिफिकेशन होगा वो विद्यार्थी इसमें आवेदन करेगा। आगे बात करें, ये देखिएगा डिप्लोमा वाले स्टूडेंटों की यहाँ पे अलग से पोस्टें दी हुई है, जिसमें 67 सिर्फ और सिर्फ डिप्लोमा वाले स्टूडेंटों की पोस्टें हैं। Mechanical, chemical, electrical, civil, computer operator, medical lab, ये सारी पोस्टें और पोस्ट के कोड यहाँ पे दिए हुए हैं। आगे बात करें तो दोस्तों एप्लीकेशन फ़ीस किसी प्रकार की नहीं देनी होगी आपको। आगे और भी देख सकते हैं इसके बारे में, फॉर्म को कैसे फिलअप करना है, आपको सैलरी क्या मिलने वाली है। आठवीं पास वाले विद्यार्थियों को वन ईयर तक सात हज़ार रुपये दिया जाएगा, डिप्लोमा वाले विद्यार्थियों को आठ हज़ार रुपये, जबकि बीएससी वाले डिग्री वाले स्टूडेंटों को नौ हज़ार रुपये सैलरी के रूप में प्राप्त होने वाले हैं। सबसे अच्छी बात ये होगी आप इसमें आज और अभी से ही आवेदन कर सकते हैं। आवेदन की अंतिम तारीख की हम बात करेंगे, 8 दिसंबर 2020 से इसमें आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। लास्ट तारीख आपके पास 22 दिसंबर होगी, शाम 5 बजे तक आप इसमें जमा करवा सकते हैं। यानी कि online एप्लीकेशन भी सबमिट करवाना होगा आप सभी को, जो आगे मैं आपको बताने वाला हूँ। आई होप कि ये पूरा नोटिफिकेशन क्लियर हो चुका होगा। आपको इसमें फ़ोटो, सिग्नेचर वगैरह जो भी है वो लगाइएगा और अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर किसी प्रकार का डाउट हो तो इस नोटिफिकेशन से रिलेटिव आप पूछ सकते हैं। पर मैं आपको यहाँ पे ये भी क्लियर करवा देता हूँ। आप लोग इसे डाउनलोड कैसे करेंगे, कहाँ से इसको नोटिफिकेशन के ज़रिए जानकारी ले पाएंगे, कहाँ से आप इसे प्राप्त कर पाएंगे। ये देखिएगा, ये इसकी ऑफिशियली वेबसाइट है जहाँ से आप लोग नोटिफिकेशन डाउनलोड करेंगे। मैं इसका लिंक आपको हमारे Facebook Group या फिर अब आप में कमेंट में लिखिएगा, वहाँ से प्राप्त कर कर सकते हैं। ये देखिए, राष्ट्रीय केमिकल विभाग से निकली हुई वैकेंसी है, बाकायदा इसका पूरा लोगो दिया हुआ है। ये देखिएगा, इसका जो केमिकल विभाग से अभी लेटेस्ट वैकेंसी है उसकी डेट वगैरह यहाँ पे जानकारी के अनुसार यहाँ पे आपको मिल रही होगी। आगे देखिएगा, जो विज्ञापन है डाउनलोड यहाँ से कर सकते हैं। अप्लाई की बात करें तो अप्लाई यहाँ से कर सकते हैं, आप एप्लीकेशन प्रिंट यहाँ से निकलवा सकते हैं। यानी कि जो भी आपको करना होगा आप इसकी ऑफिशियली वेबसाइट से ही कर पाएंगे। डाउनलोड करने के बाद आपके पास ऐसा नोटिफिकेशन प्राप्त होगा जो अभी हमने बात की थी। आवेदन की बात करें तो दोस्तों एप्लीकेशन पे क्लिक कीजिए होगा, अप्लाई online पे क्लिक करने के बाद आपके पास एक न्यू पेज ओपन होगा, जिस न्यू पेज पे आपको यहाँ पे जो एप्लीकेशन पोस्ट है उसको सिलेक्ट करना होगा, किस पोस्ट के लिए आप आवेदन करेंगे तो वो पोस्ट यहाँ पे आप कम्प्लीटली चूज कर सकते हैं और इसे आगे कर सकते हैं। यानी कि अगर आप इसे पोस्ट नहीं अप्लाई करते जब तक ये फॉर्म नहीं भर पाएंगे। आगे देखिएगा, फॉर्म का पूरा प्रारूप आपके सामने आ चुका है। ये देखिए फॉर्म, अगर आप इसमें आवेदन करते हैं तो इस तरीके का फॉर्म होगा, आपका नाम होगा, लास्ट नेम होगी, date of birth, father mothers, PAN card है तो पैन कार्ड लगाइएगा, और ये ज़रूरी है पैन कार्ड आपको बता दिया जाएगा, क्योंकि ये पैन कार्ड अगर आपके पास है तभी आप इसमें लगा फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। मोबाइल नंबर, ईमेल जो भी है, फ़ोटो, सिग्नेचर, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे अपलोड करनी होगी। तो दोस्तों ये है इसका विवरण। I hope कि आप इसे क्लियर से समझ पाए होंगे। अगर फिर भी आपको डाउट हो तो आप हमें कमेंट में लिखिएगा, हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे। अच्छा लगा तो प्लीज़ दिल से लाइक कीजिए। Thank you दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।